नमस्कार साथियों, Hindustan Academy पर आप सभी साथियों का हार्दिक स्वागत है। जैसा कि आप थंबनेल पर देख पा रहे हैं, टाइटल पे देख पा रहे हैं कि आज अपन इस क्लास के अंदर किस प्रकार की वार्ता करने वाले हैं। तो इस क्लास के अंदर अपन जिस बिंदु के बारे में बात कर रहे हैं, एक वो जो भर्ती आई थी उस भर्ती के बारे में अपन आज की इस क्लास में चर्चा करने वाले हैं। तो भर्ती है वो आप सभी साथियों को पता है, थंबनेल पे लिखा है, वो भर्ती है दिल्ली पुलिस कांस्टेबल 2023 की। कौन सी भर्ती है? दिल्ली पुलिस भर्ती 2023 की। ठीक है, ये भर्ती पहले आ रखी है, 30 तारीख तक इसके फॉर्म फिल हो चुके हैं। आज अपन इस भर्ती के बारे में जो आपकी मैराथन क्लास लगने वाली है, जो आपका एकदम निःशुल्क बैच इस भर्ती से संबंधित कंप्लीट कोर्स को लेकर जो क्लास लगने वाली है उसके बारे में अपन आज की क्लास के अंदर चर्चा कर रहे हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, ये जो क्लास लग रही है ये महामैराथन होगी। इस महामैराथन के अंदर अपन प्रत्येक बिंदु के बारे में, प्रत्येक टॉपिक के बारे में बहुत ही शानदार तरीके से, बहुत ही उस तरीके से अपन बात करने वाले हैं जिस प्रकार आपको आपका परीक्षक, आपका एग्जामिनर आपसे पूछना चाह रहा है, उसी के अनुरूप अपन इस भर्ती के बारे में, इस पाठ्यक्रम के बारे में आज की क्लास के अंदर चर्चा करेंगे। अपन इस क्लास के अंदर अपनी चर्चा का जो मुख्य बिंदु रहेगा वो रहेगा अपना इस निःशुल्क बैच और सिलेबस से संबंधित। किस प्रकार का सिलेबस, मैं उम्मीद करता हूं कि आपने सिलेबस पहले देख रखा होगा, लेकिन मोटा मोटी अपन यहाँ पे उसके बारे में एक बार वापिस से देखेंगे, ठीक है, क्योंकि आप इस भर्ती की तैयारी लंबे समय से कर रहे हैं, लेकिन ये जो क्लास लग रही है ये मैराथन क्लास है। इस मैराथन क्लास के अंदर बिल्कुल अपन हर बिंदु पर बहुत ही विस्तार से, बहुत ही डीप अपन चर्चा करेंगे। उसके साथ ही साथ अपन हर पहलू पर भी चर्चा करते हुए चलेंगे जो आपका एग्जाम ओरिएंटेड इंपॉर्टेंट है। अपन हर इंपॉर्टेंट बिंदु पर भी आज की क्लास के अंदर बहुत ही विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। चलिए तो अपन देखते हैं कि इस भर्ती का प्रोसेस क्या है। मुझे पता है, मैं इस चीज को बहुत अच्छे से जानता हूं क्योंकि आप इस भर्ती की पहले से तैयारी कर रहे हैं तो आपको पूरा प्रोसेस पता है। लेकिन मैं एक जीरो से शुरू करना चाहूंगा इस बैच को, क्योंकि Hindustan Academy एकदम नया नए सिरे से आपके साथ में शुरुआत करने जा रहा है। Hindustan Academy यूट्यूब चैनल को अपने सभी साथियों के साथ में शेयर जरूर कीजिएगा, सभी साथी इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, और यदि आपको ये क्लास पसंद आ जाए तो इस क्लास को लाइक जरूर कीजिएगा। यही हमारा सबसे बड़ा मोटिवेशन है। हमारा सबसे बड़ा मोटिवेशन, जिस दिन आप वृद्धि में हमारे साथ हमारे स्टूडियो पधारेंगे, हमारे क्लासरूम में पधारेंगे, तब हमें बहुत मोटिवेशन मिलेगा। यही हमारा सबसे बड़ा मोटिवेशन है। हमारा सबसे बड़ा मोटिवेशन क्या है? आपका वृद्धि में देखना। तो किस प्रकार से उस वृद्धि को प्राप्त करने के लिए Hindustan Academy आपके इस सफर में किस प्रकार से हम सफर बनेगा, इसकी चर्चा आज की क्लास के अंदर और आगे की क्लासों के अंदर अपन उसी प्रकार से करते हुए चलेंगे। चलिए तो अपन बात करते हैं इस बैच के बारे में। निःशुल्क बैच होगा। इस बैच के अंदर क्या क्या होगा? सबसे पहले समय बचा है आपके पास में अक्टूबर और कौन सा अक्टूबर महीना और आपका बच रहा है नवंबर महीना। कौन सा बच रहा है? अक्टूबर और नवंबर, क्योंकि आपका दिसंबर के अंदर तो एग्जाम है, दिसंबर के अंदर तो आपके एग्जाम है, ये पहले से निश्चित है। तो आप ये मान के चलो कि अपना एग्जाम 1 दिसंबर को ही है, तो अपने पास ऑल ओवर समय कितना है? अक्टूबर और नवंबर का। मैं मान के ये चल सकता हूं कि आपके जो पढ़ाई के दिन हैं 60 दिन होते हैं, लेकिन मैं पढ़ाई के दिन मानूंगा पचपन, फिफ्टी फाइव डेज आपके पास में बचे हैं आपकी पूरी तैयारी में। तो किस प्रकार से इस अग्नि के अंदर Hindustan Academy आहुति देने के लिए आ रहा है, तो इस बात को समझते हुए चलते हैं। तो 55 दिन की रणनीति के अंदर आपको क्या-क्या करना चाहिए? आपको पूरी मैराथन क्लास देखनी चाहिए। मतलब मैराथन क्लास क्या होता है कि एक पूरा कंप्लीट बैच होता है जिसके अंदर अपन बहुत ही विस्तार से आराम आराम से हर बिंदु पर चर्चा करते हैं। लेकिन मैराथन क्लास के अंदर क्या होगा, टू, टू द पॉइंट अपन यहाँ पे बात करेंगे, इंपॉर्टेंट फैक्ट पे अपन बात करेंगे, किसी भी ट्रिक पे अपन बात करेंगे, कंसेप्ट पे बात करेंगे, लेकिन यहाँ पे एक्स्ट्रा किसी भी प्रकार की कोई भी बात नहीं की जाएगी। आपके सामने ज्ञान रखने का या ज्ञान क्या कहते हैं, ज्ञान देने का समय आपके पास में नहीं है। आपके पास समय है सिर्फ टू द पॉइंट बात करने का। अपन उस फैक्ट पे बात करेंगे जो एग्जामिनर आपसे पूछता है, अपन उस कंसेप्ट पे बात करेंगे जो एग्जामिनर, जो परीक्षक आपसे भयानक प्रश्न बनाकर आपको डराने की कोशिश करेगा। अपन उस भयानक बिंदु पर भी, हर बिंदु पर भी चर्चा करते हुए चलेंगे। ठीक है, तो ये रहेगा अपना मैराथन क्लास। हर सब्जेक्ट, कौन कौन से सब्जेक्ट रहेंगे, कौन सा सब्जेक्ट का कितना वेटेज है, क्या इस भर्ती की प्रक्रिया क्या है, मोड ऑफ सिलेक्शन क्या होगा, उन तमाम बिंदुओं के बारे में अपन आज की क्लास के अंदर चर्चा करते हुए चलेंगे। चलिए बढ़ते हैं आगे। तो सबसे पहले आपको नोटिस मिल चुका है और आपका एग्जाम जब कब है, दिसंबर 2023, यानी कि आपका एक्सपेक्ट ये मान के चल रहे हैं कि दिसंबर के अंदर आपका एग्जाम होगा। ये नोटिस आपने पढ़ रखा होगा, 30 तारीख आपकी लास्ट डेट, डेट थी एग्जाम फॉर्म फिल करने की। आगे बढ़ते हैं, आगे अपन चर्चा करते हैं कि आपका इस भर्ती के अंदर कुल कितनी वैकेंसीज है, तो वो है आपकी साढ़े सात हजार वैकेंसीज से ऊपर है। कितनी? सात हजार पांच सौ पैंतालीस इसकी वैकेंसीज रहेगी, यानी कि इसके पद रहेंगे। आगे बढ़ते हैं, ये कैटेगरी कैटेगरी वाइज आपको दे रखा है कौन सी कैटेगरी से कितने पद हैं। अपन आगे बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं और अपन देखते हैं कि मोड ऑफ सिलेक्शन क्या रहेगा। सबसे पहले आपसे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट लिया जाएगा, यानी कि आपसे क्या पूछा जाएगा, कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन। अर्थ क्या होता है कि कंप्यूटर पे आपका एग्जाम होगा, ऑनलाइन एग्जाम होगा, बस इतनी सी बात है। फिर आपका क्या होगा, फिर आपका फिजिकल होगा। फिजिकल होने के बाद आपका मेडिकल होगा और मेडिकल हो जाने के बाद, मेडिकल में सक्सेस हो जाने के बाद आपसे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपको बुलाया जाएगा और उसके बाद में आप क्या हो जाएंगे, सेलेक्टेड। ये जो शब्द है ये सुकून देने वाला शब्द है। किसी भी व्यक्ति को, इस दुनिया के हर तमाम व्यक्ति को जब ये शब्द ये शब्द उसके सामने आता है, ये वर्ड उसके सामने आता है, तो फिर वो पूछो मत। तो ये रहेगा आपका मोड ऑफ सिलेक्शन। किस प्रकार से चयन प्रक्रिया क्या होगी, सबसे पहले आपसे कंप्यूटर यानी कि ऑनलाइन एग्जाम होगा, फिजिकल हो गया, मेडिकल हो गया, आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गया, फिर आप वर्दी में, फिर आप किसमें, वर्दी में। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बात करते हैं। अच्छा, अब अपन बात करते हैं कि कौन से सब्जेक्ट का कितना वेटेज रहेगा। तो सबसे पहला आपका वेटेज पार्ट ए आता है जनरल नॉलेज, जीके और करंट अफेयर। ये कितना रहेगा, ये आपका रहेगा 50 प्रश्न 50 नंबर के, 50 क्वेश्चन 50 नंबर के। इसके बाद आती है आपकी रीजनिंग। रीजनिंग से कितने प्रश्न पूछे जाएंगे, 25 प्रश्न पूछे जाएंगे 25 नंबर के। फिर आती है आपकी मेंटल एबिलिटी, यानी कि आपसे मैथ्स के बारे में पूछा जाएगा, जो कि आपका रहेगा 15 प्रश्न और 15 नंबर। उसके बाद में आता है आपका कंप्यूटर, और कंप्यूटर के अंदर आपसे 10 प्रश्न पूछे जाएंगे और 10 प्रश्न कितने, 10 नंबर के। समय कितना मिलेगा, समय आपको मिलेगा डेढ़ घंटा, 90 मिनट आपको इस पेपर को सॉल्व करने के लिए आपको दिया जाएगा। आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर उल्टी घड़ी चलती रहेगी, आपको उसके अकॉर्डिंग आपका पेपर करना है। यहाँ पे एक ध्यान देने वाली बात क्या है, आपका 0.25 आपका नेगेटिव मार्किंग रहेगा, यानी कि 0.25। अगर आपने कोई भी प्रश्न गलती से भर दिया, गलत करके आपने गलत ऑप्शन चुन लिया, तो उस गलत प्रश्न का आपका 0.25 नंबर आपके काट दिए जाएंगे। ये ये कहना चाह रहा है, यानी कि 4 प्रश्न आपने गलत किए, एक नंबर आपका चला जाएगा। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। ये अपन ने बात की कि कौन से सब्जेक्ट का कितना वेटेज रहेगा, कितने नंबर आपको कौन से सब्जेक्ट सब्जेक्ट से मिलेंगे और कितना समय आपको दिया जाएगा, कितनी नेगेटिव मार्किंग है, 1/4 आपकी नेगेटिव मार्किंग है। तो फिर अपन प्रत्येक सब्जेक्ट वाइज बात करते हैं कि कौन से सब्जेक्ट का कितना क्या हिस्सा रहेगा, कौन सा सब्जेक्ट अपन को पढ़ना है। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं करंट अफेयर के बारे में।
करंट अफेयर ये कहता है, यानी कि जीएस और करंट अफेयर। करंट अफेयर ये कहता है कि आपको प्रतिदिन की घटना पता होनी चाहिए, एवरीडे एवरीडे प्रत्येक दिन की घटना। अब ये कंफ्यूजन आता है कि प्रत्येक दिन की घटना तो हम पढ़ लेते हैं, लेकिन कहां से लेकर कहां तक पढ़ना है। तो मोटा मोटी मैं आपको यहां ये कहना चाहूंगा कि 2023 की प्रत्येक दिन की घटना आपको पता होनी चाहिए। अब कौन सी घटना आपको ये पता होना चाहिए कि भारत की, स्पेशली आपको ये पता होना चाहिए क्या कि नेबर कंट्रीज, कहां लिखा है नेबर कंट्रीज, ये रहा कि भारत की आसपास की कंट्रीज उनके साथ में किस प्रकार के संबंध हैं, इंटरनेशनल क्या संबंध रहते हैं। अभी जो सबमिट हुआ, अभी जो जी ट्वेंटी सबमिट हुआ उसके संबंध में आपको पता होना चाहिए। आपको स्पोर्ट्स से रिलेटेड, स्पोर्ट्स से संबंधित आपको तमाम जानकारी आपको पता होनी चाहिए। ओलंपिक लास्ट कब हुई थी, ओलंपिक में भारत का क्या योगदान रहा था, वर्ल्ड कप किसने जीता, और इस प्रकार के तमाम प्रश्न आपको पता होना चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि चंद्रयान कब लॉन्च हुआ, आदित्य कब लॉन्च हुआ, कौन सी व्हीकल से वो लॉन्च हुआ, कब पहुंचा, कब रवाना हुआ, चंद्रयान फर्स्ट कब रवाना हुआ, थर्ड कब रवाना हुआ, ये तमाम चीजें आपको पता होनी चाहिए। ये आपसे करंट अफेयर के बारे में पूछा जाएगा। अब जीएस के इस जीके के अंदर आपसे क्या पूछा जाएगा? आपसे पूछी जाएगी इतिहास, आपसे पूछी जाएगी कला और संस्कृति, आपसे पूछी जाएगी भूगोल, आपसे पूछी जाएगी अर्थशास्त्र, और आपसे पूछा जाएगा पॉलिटी, जनरल पॉलिटी आपसे पूछी जाएगी, भारतीय संविधान से संबंधित आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे। ये रहता है आपका कौन सा जीके वाला हिस्सा, और इसके अंदर किसने कितने प्रश्न बनेंगे? 50 प्रश्न बनेंगे, 50 नंबर के। रीजनिंग के कितने प्रश्न हैं? रीजनिंग के 25 प्रश्न। आइए बात करते हैं रीजनिंग के बारे में। रीजनिंग के अंदर आपको नॉन वर्बल वाला जो भी हिस्सा रहता है वो आपको पढ़ना है, जिसके अंदर आपको टॉपिक दे रखे हैं। ये सारे टॉपिक एनालॉग हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये जो टॉपिक जो जो बिंदु आपके सामने लिखे आ रहे हैं, अपन इन प्रत्येक बिंदु के बारे में, हर एक बिंदु के बारे में वेल प्रैक्टिस अपन इस Hindustan Academy के माध्यम से करने वाले हैं। करंट अफेयर के बारे में भी अपन चर्चा करेंगे, किस प्रकार से करंट अफेयर पढ़ना है। करंट अफेयर की एक अलग से मैं आपके लिए वीडियो लेके आऊंगा, किस प्रकार से अपन करंट अफेयर को दो महीनों के अंदर, अक्टूबर और नवंबर के अंदर पूरा 2023 का करंट अफेयर किस प्रकार से तैयार करने वाले हैं, उसके बारे में भी अपन आगे की स्ट्रेटेजी के अंदर इस चीज को समझते हुए चलेंगे। ठीक है, तो ये हो गया आपका रीजनिंग का हिस्सा, और इसके 25 प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे और 25 ही नंबर आपके होने वाले हैं। फिर आता है आपका अगला हिस्सा कौन सा, न्यूमेरिकल एबिलिटी, यानी कि गणित से संबंधित आपसे क्या पूछा जाएगा। गणित से संबंधित आपसे प्रश्न पूछा जाएगा।
आपसे पूछा जाएगा नंबर सिस्टम, यह आपसे पूछा जाएगा, डेसिमल आपसे पूछा जाएगा, फ्रैक्शन आपसे पूछा जाएगा, नंबर के बीच में किस प्रकार का रिलेशन होता है वो आपसे पूछा जाएगा, फंडामेंटल अर्थमेटिक ऑपरेशन जैसे कि परसेंटेज हो गया, रेशियो ऑन प्रोपोर्शन हो गया, एवरेज हो गया, और इसके बाद में आ जाता है इंटरेस्ट आ गया, प्रॉफिट एंड लॉस, डिस्काउंट। यानी कि मोटा मोटी रूप से मैं ये कहूं अर्थमेटिक यानी कि गणित के अंदर अपन से एडवांस मैथ्स नहीं पूछी जाएगी। एडवांस मैथ्स यानी कि आपसे ट्रिग्नोमेट्री के अगर बाई चांस गलती से एक आध प्रश्न आ गया तो बहुत आसान आएगा। ट्रिग्नोमेट्री, जियोमेट्री के प्रश्न आपसे नहीं पूछे जाएंगे, एल्जेब्रा के प्रश्न आपसे नहीं पूछे जाएंगे। तो प्रश्न कहां से बनेगा? एक आपका हो गया नंबर सिस्टम, नंबर सिस्टम के चारों पांचों जो टॉपिक हैं वो पढ़ने हैं आपको, अर्थमेटिक आपको पढ़ना है, और इसके अलावा आपको पढ़ना है मेंसुरेशन। ये आपका रहेगा गणित का बहुत ही छोटा सा, प्यारा सा, सुंदर सा नंबर प्राप्त करने योग्य, यानी कि 15 से 15 नंबर आप 15 आउट ऑफ 15 नंबर इसके अंदर प्राप्त कर सकते हैं। 15 नहीं तो 14 नंबर तो आप लिख कर ले लो। अगर आपने प्रत्येक दिन की क्लास Hindustan Academy पर देखी तो आप यकीन मानिए आपको 15 में से 15 या 15 में से 14 नंबर दिलाने की मैं गारंटी लेता हूं। ठीक है, तो ये तो हो गया आपका मैथ्स वाला हिस्सा। इसके बाद में अपन बात करते हैं किस पर, अंतिम पार्ट आपका आता है कंप्यूटर का। कितने नंबर का प्रश्न पूछा जाएगा कंप्यूटर के? 10 प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे और 10 ही नंबर आपके होंगे। ये भी आपका क्या है, स्कोरिंग पार्ट है। स्कोरिंग पार्ट कौन सा है? ये भी आपका स्कोरिंग पार्ट है। 10 में से 10 नंबर आप प्राप्त कर सकते हैं। कंप्यूटर के अंदर आपसे क्या पूछा जाएगा? एमएस एक्सेल पूछा जाएगा, वर्ड के बारे में पूछा जाएगा। इसके अलावा जो भी प्रोटोकॉल होते हैं, जो भी होते हैं उनके बारे में पूछा जाएगा। वेबसाइट क्या होती है, वेब ब्राउजर क्या होता है, चैट क्या होती है, सर्च इंजन क्या होता है। इस प्रकार के आपसे कंप्यूटर से संबंधित तो बहुत ही आसान, बहुत ही प्यारे प्यारे, बहुत ही बेसिक प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। बहुत ज्यादा एडवांस प्रश्न आपके नहीं बनेंगे। ठीक है, तो ये अपन ने बात की कि किस प्रकार से SSC constable, Delhi police constable 2023 की जो भर्ती आई उसके अंदर कौन कौन सा पाठ्यक्रम अपन को दे रखा है। पाठ्यक्रम वाइज अपन ने बात की, सब्जेक्ट वाइज अपन ने बात की, कितना क्या वेटेज रहेगा किस सब्जेक्ट का, उसके बारे में अपन ने बात की। अब आगे अपनी क्लास जो रहेगी उसके बारे में बात करते हैं। आप कौन से सर आपको, कौन सी फैकल्टी आपको कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाएगी उसके बारे में अपन बात करते हुए चलते हैं। तो यहाँ पे जो आपका जीके वाला पोर्शन आ रहा है, इस जीके के अंदर अपन को 4-5 पोर्शन देखने को मिलते हैं। जैसे कि अपन को पाठ्यक्रम दे रखा है, आपको हिस्ट्री पढ़नी है, सेकंड चीज आपको क्या पढ़नी है, आर्ट एंड कल्चर आपको पढ़ना है, आपको क्या पढ़ना है, इकोनॉमिक्स आपको पढ़नी है, पॉलिटी आपको पढ़नी है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन आपको पढ़ना है। तो इनमें से जो हिस्सा रहेगा ये तीन हिस्सा। अच्छा, इसके अंदर एक और आपको पढ़नी है ज्योग्राफी। ये जो चार हिस्से रहेंगे ये आपको रमेश सर पढ़ाएंगे, ये आपको रमेश सर पढ़ाएंगे, और हिस्ट्री वाला जो हिस्सा रहेगा वो आपको सेना मैडम पढ़ाएंगे। वो कौन पढ़ाएंगे? सेना मैम आपको हिस्ट्री वाला जो इंडियन हिस्ट्री वाला हिस्सा रहेगा वो सेना मैडम आपको पढ़ाएंगे। बहुत ही वेल प्रैक्टिस आपको करवा देंगे। एग्जाम ओरिएंटेड जो भी मैटर है, जो भी कंटेंट है, जो भी पॉइंट है वो आपको मैडम के द्वारा दिया जाएगा। और इसके अलावा art and culture, economics, polity और ज्योग्राफी ये आपको रमेश सर पढ़ाएंगे। तो ये तो बात हो गई। अब बात करते हैं अपन रीजनिंग और मैथ्स की। रीजनिंग और मैथ्स, इसके अलावा आपका करंट अफेयर भी बचता है। करंट अफेयर की क्लासों के बारे में आ, प्लानिंग चल रही है कि कौन से सर आपको करंट अफेयर के बारे में 2023 का कंप्लीट निचोड़ आपको कौन से सर पढ़ाएंगे। उस जैसे ही सर का क्या बोलते हैं डिसीजन आता है हम आपके साथ में शेयर कर देंगे। चलिए, तो मैथ्स और रीजनिंग ये आप मेरे साथ में पढ़ेंगे। मैथ्स और रीजनिंग की बहुत ही शानदार तरीके से पिछली भर्तियों के अंदर किस प्रकार के प्रश्न बने थे उन प्रश्नों के आधार पर अपन इसकी बहुत शानदार तैयारी करने वाले हैं, बहुत ही शानदार प्रैक्टिस करने वाले हैं। अपन कंसेप्ट से ट्रिक की ओर चलेंगे। पहले हर बिंदु का, हर टॉपिक का अपन कंसेप्ट समझेंगे। बस आपको मैथ्स के अंदर तो मुश्किल से आपको पंद्रह सोलह टॉपिक पढ़ने हैं। पंद्रह सोलह टॉपिक है और पंद्रह प्रश्न है, यानी कि प्रत्येक टॉपिक से अपन से एक प्रश्न पूछा जाएगा, इसलिए हर टॉपिक को पढ़ना अति आवश्यक है। हर टॉपिक का कंसेप्ट समझ लेंगे, उसके बाद जो भी ट्रिक्स बनेगी, ज्यादा ट्रिक्स नहीं लेकिन हाँ ट्रिक्स पर भी अपन जरूर काम करेंगे, क्योंकि ये एसएससी है भैया, ये एसएससी है और एसएससी कहती है कि 90 मिनट के अंदर आपको 100 प्रश्न सॉल्व करने हैं, तो यहाँ पे समय का थोड़ा सा कमी रहती है। चलिए ठीक है, फिर अपन को देखते हैं रीजनिंग के अंदर। रीजनिंग के भी जितने भी टॉपिक है नॉन वर्बल के जो भी आपको दे रखे हैं उनके बारे में अपन बहुत ही विस्तार से चर्चा करेंगे। ठीक है, तो ये रहेगी अपनी Hindustan Academy आपके इस सफर में हम सफर किस प्रकार से बनने वाला है। तो ये आपके सामने मैंने रणनीति रखी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, अगर आपको ये मेहनत आपको लगे कि हाँ Hindustan Academy जैसी हमारा एग्जामिनर हमसे जिस प्रकार के प्रश्न पूछने की अपेक्षा रखता है उसी के अनुरूप Hindustan Academy अपने इस सफर में हमारा पूर्ण सहयोग देने के लिए तत्पर है। ठीक है, तो चलिए तो मिलते हैं अगली क्लास के अंदर। मैं आपको अगली क्लास में ये बता दूंगा कि करंट अफेयर आपके साथ में कौन लेके आएगा 2023 का कंप्लीट निचोड़। और अगली क्लास में अपन बात करेंगे मैथ से, अपन इस क्लास की शुरुआत करेंगे दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की। आपकी आज या फिर कल के अंदर आपका बैच जो है, जो निःशुल्क बैच है, वो आपका शुरू हो जाएगा। तो मिलते हैं एक नई क्लास के अंदर एक नए जोश और जुनून के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद।